Hello friends, कैसे हैं आप सब। आज का ये वीडियो जो है वो sbi apprentice से जुड़ा हुआ है, जो न्यू वैकेंसी आई है। बहुत सारे दोस्तों ने फ़ोन किया, कॉल किया और मैसेज किया कि सर बताएं कि sbi apprentice का फॉर्म भरा जाए या नहीं। बहुत सारे वीडियो इस तरह के आ रहे हैं कि इसमें मात्र तीन साल का अप्रेंटिस का है, उसके बाद बैंक निकाल देगी या नहीं निकालेगी। इन सब सारे सवालों के बारे में और क्या क्वेश्चंस पूछेगा, कब लास्ट डेट है वगैरह वगैरह के बारे में चर्चा करेंगे और बताऊंगा कि इसको करना चाहिए या नहीं, इस फॉर्म को भरना चाहिए या नहीं। तो सबसे पहले दोस्तों, sbi apprentice जो रिक्रूटमेंट निकाला है 2020, ये तीन साल के लिए आपको अप्रेंटिसशिप कराएगा, मतलब उसमें आपको आ, सीखना है। और ये जो है ये स्किल इंडिया के तहत है। आप उसका sbi के साइट पे जाएंगे तो sbi का एक तरफ लोगो है और दूसरी तरफ स्किल इंडिया का लोगो है। मतलब जो सरकार का ये योजना है कि लोगों को स्किल्ड बनाना है, तो उसी के तहत इसको ये किया जा रहा है। तो अब इसके बारे में और अधिक डिटेल जाने उसके पहले हम देख लें कि ये कब से कब तक है। 20 नवंबर से ये शुरू हुआ है फॉर्म भरने का डेट और ये रजिस्ट्रेशन आपका 20 नवंबर से 10 दिसंबर तक चलेगा। उसके बाद एग्जाम का डेट कब होगा, जनवरी 2021 में, और ये टेंटेटिव डेट है, मतलब संभावना है। और हिंदी बेल्ट में अगर देखें कि सबसे ज़्यादा सीट्स कहाँ है, तो 1206 यूपी में है, राजस्थान में 720, बिहार में 475, झारखंड में 200 है, इस तरह से। और एलिजिबिलिटी जो बैंक का होता है 20 से 28 साल और क्वालिफिकेशन ग्रेजुएशन है। क्वेश्चंस क्या आएंगे, तो 25 क्वेश्चन रीजनिंग और कंप्यूटर के, क्वांटिटेटिव के 25 क्वेश्चन, इंग्लिश के 25 क्वेश्चन और फाइनेंशियल अवेयरनेस के 25 क्वेश्चन। सबका 25 मार्क्स का होगा और 15-15 मिनट का होगा। अब दोस्तों सवाल है कि इस फॉर्म को भरा जाए या नहीं भरा जाए, क्योंकि वेतन ज़्यादा नहीं है, 15,000 से शुरू होगा और वो इंक्रीज करेगा हर साल थोड़ा थोड़ा करके। आप नोटिफिकेशन में सारा डिटेल्स देखेंगे। दोस्तों मेरे हिसाब से इस फॉर्म को भरा जाना चाहिए। क्यों? क्योंकि जब आप इसकी तैयारी करेंगे और जनवरी 21 में आप जब इसका एग्ज़ाम देंगे तो कोई भी एग्ज़ाम आसान नहीं होता है। पचासी सौ टोटल सीट्स है आपके लिए, इतना सीट अगर हिंदी बेल्ट के स्टूडेंट है तो इतना सीट होगा, और इस पचासी सौ सीट्स के लिए ये 25-25 क्वेश्चन और 15 मिनट में सॉल्व करना है तो कंपटीशन टफ ही होगा, ठीक है। और जब कंपटीशन टफ होगा तो आप यूं ही जाएंगे एग्जाम में, और मतलब अप्रेंटिस का एग्जाम है तो ऐसा नहीं है कि आप जाएंगे बैठेंगे और हो जाएगा, पूरी तैयारी करनी होगी। और कुछ विशेषज्ञ बता रहे थे कि इसमें आप फिर ज्वाइन कर लेंगे तो फिर आगे तैयारी के लिए आपको समय नहीं मिल पाएगा, लेकिन मैं कहता हूं कि अगर आप इसकी तैयारी करते हैं तो आपकी तैयारी बैंक की लगभग पूरी हो जाएगी। आप कहेंगे कि सर हम पीओ का तैयारी करना चाहते हैं, तो दोस्तों ऐसा है कि आप पीओ का तैयारी करते हैं, ठीक है, अच्छी बात है कि आप पीओ का एग्ज़ाम देना चाहते हैं, क्लर्क का भी देना चाहते हैं, फुल फ्लेज्ड जॉब पाना चाहते हैं, पर अगर आप इसकी तैयारी करेंगे तो आगे नेक्स्ट कोई भी एग्ज़ाम आएगा तो आपकी तैयारी लगभग पूरी हो चुकी होगी। और जब बैंक में आप जॉब करेंगे, sbi में अगर आपका हो जाता है, उसके बाद तीन साल आप जब वर्क करेंगे, हो सकता है उसके पहले आपको कोई वैकेंसी अच्छी आए, उसमें आपकी तैयारी तो रहेगी। अब जब कुछ पाना है तो थोड़ा मेहनत तो करना ही होगा ना। आप सुबह में उठ के एक सेट बना लें, उसके बाद बैंक चले जाएं। बैंक से, बैंक में भी आपको थोड़ा रिवीजन का, आजकल तो मोबाइल पे बहुत सारे चीज़ मिल जाता है, आप रिवीजन करते रहें। तो इसकी तैयारी और इसके एग्ज़ाम को अगर निकाल लेते हैं और बैंक ज्वाइन कर लेते हैं तो मेरे हिसाब से दोस्तों किसी भी तरह का नुकसान नहीं है। आपकी पॉकेट मनी भी बनेगी, कुछ पैसे आते रहेंगे और तैयारी कर, आगे की तैयारी भी होती रहेगी। थोड़ा मुश्किल तो होगा बट होती रहेगी। इसलिए मेरे हिसाब से दोस्तों आपको इसको ज्वाइन, इसकी तैयारी करनी ही चाहिए। अब दोस्तों इसके तैयारी के बारे में अगर हम बात करें कि मैथ्स, रीजनिंग या इंग्लिश और फाइनेंशियल अवेयरनेस, अगर आप बिगनर्स हैं तो आपको तो बेसिक बुक्स रखने होंगे, लेकिन बेसिक बुक्स के साथ साथ आप एक बात का ध्यान रखें, सबसे ज़रूरी है आपका बैंक के लिए स्पीड। और स्पीड कब आता है? जब आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को बनाते हैं। तो आप सबसे पहले किसी भी पब्लिकेशन का प्रीवियस ईयर बुक खरीद लीजिए। प्रीवियस ईयर बुक में जो क्वेश्चन रहेगा, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन बैंक जो होता है उसमें प्रीवियस ईयर के जो क्वेश्चन होंगे, तो सबसे ज़्यादा आपको जोर देना है कैलकुलेशन पे, मैथ्स के लिए। कैलकुलेशन अगर आपका अच्छा होगा तो आपकी स्पीड बनती जाएगी। आप खुद से समय सेट कर लें कि पहले जैसे क्लर्क का एग्जाम का आप ले, क्लर्क से ही शुरू करें, क्लर्क का सेट लें। पहले के एग्जाम में 25 क्वेश्चन क्वांटिटेटिव के जो रहते थे वो जोड़ घटाव गुना भाग से बॉडमास से रिलेटेड रहते थे। आप उसके लिए टाइम सेट करें कि मैं इसको 15 मिनट में बना लूँगा 25 क्वेश्चन, या 10 मिनट में बना लूँगा। उसको करने के समय आप बहुत सारे कैलकुलेशन के छोटे-छोटे मेथड्स खुद भी विकसित करेंगे और मैं भी आपको बताते रहता हूँ। इससे क्या होगा कि आपको जब डीआई के क्वेश्चंस बनाएंगे तो डीआई के क्वेश्चन में भी आपको ये कैलकुलेशन ही काम करता है। परसेंटेज रहता है, एवरेज रहता है, और परसेंटेज से ही बहुत सारा चीज़ सॉल्व हो जाता है। उसके चैप्टर के बारे में हम चर्चा करेंगे, बट ये कैलकुलेशन सबसे इंपॉर्टेंट है। आपका कैलकुलेशन अच्छा होगा तो आप इसको तो अच्छा करेंगे ही करेंगे, रीजनिंग के सेक्शन में भी आपका दिमाग तेज चलेगा, ठीक है। तो और इसके तैयारी के लिए भी आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को ही बनाएं। इसके बारे में और डिटेल्स वीडियो में बता के बताऊंगा। इंग्लिश के लिए, इंग्लिश के लिए दोस्तों आपको वोकैब तो बहुत मजबूत रखना होगा। ग्रामर सेक्शन में अगर मान लीजिए आपको, आपको बेसिक ग्रामर जानना ही है, उसके साथ साथ ज़्यादा उसमें नहीं आपको कोई ग्रामर का भी ज्ञाता, ज्ञाता नहीं बनना है। आप ग्रामर बेसिक जानिए, उसके बाद प्रैक्टिस कीजिए। सबसे इम्पॉर्टेंट है कि आप वोकैब सेक्शन अपना बहुत मजबूत रखिए, क्योंकि आजकल पैसेज ज़्यादा आते हैं और पैसेज जब आते हैं तो अगर आपको ग्रामर का बहुत नॉलेज नहीं भी है और आप वर्ड पावर आपका मजबूत है तो आप पैसेज को अच्छे से सॉल्व कर सकेंगे, समझ सकेंगे, तभी उसका आंसर बना सकेंगे। ये पीओ सेक्शन के स्टूडेंट के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आजकल पैसेज बहुत आते हैं। पैसेज का उद्देश्य ही होता है कि आप कहीं भी जॉब करते हैं, कुछ अच्छे जगह पे हैं, तो आपके पास बहुत सारा मटेरियल आते रहता है इधर से उधर से, बैंक का ये वो फाइल वगैरह। आप उसको पढ़ने में अगर आपका स्पीड नहीं रहेगा तो आप उसको जल्दी से उसका जवाब कैसे देंगे। ये मुख्य उद्देश्य होता है पैसेज का। तो इसलिए आपका वोकैब सेक्शन अगर अच्छा है तो आप पैसेज को आसानी से कर सकेंगे और इसमें क्वालिफाई करने में कोई दिक्कत नहीं होगा। फाइनेंशियल अवेयरनेस के लिए आप करंट अफेयर्स के बुक्स वगैरह पढ़ते रहें और उसके बाद कुछ वीडियोस मैं आपको दूंगा जो फाइनेंशियल अवेयरनेस से जुड़ा हुआ है। तो इस तरह से और भी बहुत सारे सोर्सेज हैं। तो अभी तो बस सिर्फ इसके बारे में बता रहा हूँ कि आप इसकी तैयारी ज़रूर करें। इसकी तैयारी करने से आपके और आगे आने वाले एग्ज़ाम्स की भी तैयारी अच्छे से हो जाएगी। तो दोस्तों कैसा लगा ये वीडियो आप बताइएगा। कोई क्वेरी होगा तो आप मेरे को कमेंट सेक्शन में ज़रूर बोलिएगा। चैनल को लाइक सब्सक्राइब शेयर ज़रूर कीजिए, यही कहूँगा। तो competitive adda 247 इस तरह की जानकारी आपको देते रहेगी। चलिए ओके, धन्यवाद, बाय, जय हिंद।